नमस्कार। एक पंद्रह वर्षीय जातक की कुंडली हमारे सामने है। आपने जो बर्थ डिटेल दी है वो आपके सामने है। इनकी कुंडली का विश्लेषण हम करने जा रहे हैं। देखते हैं इनकी कुंडली में ग्रहों की स्थितियां क्या हैं, क्या करेंगे आने वाले समय में ये। इनके जीवन के सभी मुख्य पहलुओं पर प्रकाश डाला जाएगा। इनकी कुंडली मकर लगन और तुला राशि की कुंडली है। लगन के स्वामी शनिदेव है, मकर लगन है, चंद्रमा सात नंबर में तुला राशि में बैठा हुआ है। इनकी जो राशि है वो तुला राशि है, राशि के स्वामी शुक्र है। लग्न और राशि दोनों के स्वामी आपस में मित्र हैं, शुक्र और शनि। जब लग्न जो कि हमारा शरीर को प्रेजेंट करता है, राशि जो हमारे माइंड को प्रेजेंट करती है, जब दोनों के दोनों ग्रह आपस में मित्र तो हों तो व्यक्ति जीवन में अपने शरीर, अपने मन को एक साथ एकाग्र करके जीवन में आगे चलाने की प्रेरणा देता है। ये एक अच्छा इंडिकेशन इस कुंडली में दिखाई दिया। कुंडली मकर लगन की कुंडली है। मकर लगन जल तत्व और पृथ्वी तत्व दोनों प्रकार के तत्व अपने भीतर लिए हुए। मकर यानी मगरमच्छ पानी में भी रह सकता है, जल में भी रह सकता है। स्थिर रहते हैं, कोशिश करते हैं किसी भी चीज़ में जल्दबाजी ना दिखाई जाए, मेहनती होते हैं, किसी चीज़ का इंतजार करने में सक्षम होते हैं। वहीं शनि का लगन है तो शनि का लगन हमेशा से कर्मशील लगन होता। ऐसे व्यक्ति वर्कोहोलिक होते हैं, कर्म करने वाले, बात को समझने वाले और कर्म पर ज़्यादा बिलीव करते हैं। लगन का स्वामी सप्तम भाव में बैठा है, शनि लगन को वापस देखता। लग्नेश सप्तम में हो तो शास्त्रीय नियम है कि व्यक्ति जीवन में हवाई यात्राएं, विदेश यात्रा करता है, कभी-कभी विदेश में जाने का भी उसको काम करने का मौका मिलता है। शनि लग्नेश होकर सप्तम भाव को लगन, सप्तम से लगन को दृष्टि देता है। लग्नेश लगन को देखे, मान सम्मान के लिए अच्छा, आयु के लिए अच्छा, स्वास्थ्य के लिए अच्छा, जीवन में आने वाली छोटी बड़ी परेशानियों को बहुत आसानी से सॉल्व कर लेगा व्यक्ति, उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन अच्छा है। तो शनि की पोजीशन कुंडली में अच्छी है। शनि जब कर्क राशि में सप्तम भाव के अंदर बैठे हुए होते हैं तो शनि को थोड़ा सा डिले करने वाला प्लेनेट भी कहा जाता है। ये ग्रह अपनी दशा में तरक्की तो देगा, मान सम्मान दिलाएगा, लेकिन विवाह में थोड़ा सा विलंब भी कराएगा। बात करते हैं चंद्रमा की कि चंद्रमा आपकी कुंडली में चौथे घर का सप्तम भाव का मालिक होकर दशम में बैठा है। सप्तमेश दशम में बैठे व्यक्ति जीवन में कार्य करेगा, कार्य क्षेत्र में नाम कमाएगा, पैसा कमाएगा।
क्योंकि सप्तम भाव दशम से दशम है। कभी-कभी ऐसे लोगों के मन में स्वतंत्र रूप से व्यवसाय करने की भी उमंग होती है कि मैं जीवन में स्वतंत्र रूप से व्यवसाय कर लूं तो मेरे लिए बेहतर रहेगा। और हाँ, इस कुंडली में इस प्रकार के योग भी मौजूद हैं। अगर व्यक्ति जीवन में खुद अपना कोई व्यवसाय करना चाहेगा तो उस व्यवसाय में सफल हो सकता है। शनि की मजबूती भी कुंडली में यह दिखाती है कि अगर घर परिवार में कोई कार्य होता हो, बिजनेस होता हो, तो व्यक्ति उसको ज्वाइन कर सकता है और उसको जीवन में आगे बढ़ा सकता है। चंद्रमा जब सूर्य के साथ होता है तो यह अच्छा माना नहीं जाता, क्योंकि चंद्रमा सूर्य का जो योग होता है वो अमावस्या का योग होता है। अमावस्या में चंद्रमा पक्ष बली नहीं होता, चंद्रमा कमजोर हो जाता है। व्यक्ति बाहरी रूप से कैसा ही दिखाई दे, लेकिन आंतरिक रूप से वो कमजोर होता है। आंतरिक रूप से उसके मन में किसी न किसी प्रकार का डर, भय, चिंताएं किसी न किसी रूप में लगी रहती हैं। सूर्य जब अष्टम का मालिक होकर दशम में नीच हो तो ऐसा ग्रह प्रोफेशनल लाइफ में अप्स एंड डाउन देता है। कभी-कभी व्यक्ति जीवन में एक या दो या तीन कार्यों को करने के बाद सफलता प्राप्त करता है, यानी ये वो कॉम्बिनेशन है जो अड़चन अवश्य देता है। सूर्य जब नीच का होके अष्टमेश होके यहाँ बैठे तो प्रोफेशनल लाइफ में सूर्य की दशा जब भी आएगी तो उसमें अप्स एंड डाउन का सामना करना ही पड़ेगा। बृहस्पति भी वहाँ है। कौन है बृहस्पति? बारहवें घर और तीसरे घर के मालिक। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि सूर्य शनि बाहर से काम करने का योग बनाते हैं, वहीं बृहस्पति भी यहाँ बैठा है। जब दूर स्थान का मालिक और यात्राओं का मालिक आपके कर्म भाव से संबंध बनाए तो इसको कहते हैं व्यक्ति जीवन में टूर से, ट्रैवलिंग से, यात्राओं से, एक्सपोर्ट इंपोर्ट से, विदेश से काम करके, भागा दौड़ी करके अपने जीवन में लाभ प्राप्त करता है। उसका एक और प्रबल कॉम्बिनेशन, प्रबल इंडिकेशन शुक्र ने भी दिया कि कर्म भाव का मालिक योग कारक शुक्र बारहवें घर में बैठा है और शुक्र बृहस्पति का राशि परिवर्तन। जितना ज़्यादा जन्म स्थान से दूर जाओगे, चाहे नौकरी के क्षेत्र में जाओ, चाहे व्यापार के क्षेत्र में जाओ, विदेश से जुड़ो, एक्सपोर्ट इंपोर्ट से जुड़ो, जितना अपनी लाइफ में टूर ट्रैवलिंग्स इन चीज़ों में रहोगे उतना आपके लिए फ़ायदा होगा। कभी-कभी कुछ लोग ट्रांसपोर्ट के कार्य, टूर ट्रैवलिंग्स के कार्य, एक्सपोर्ट इंपोर्ट्स के कार्य, माल को इधर उधर बेचना, विदेशों से तक सप्लाई करना, हवाई जहाज के द्वारा, शिप्स के द्वारा, ऐसी ही कॉम्बिनेशन से देखा जाता है। क्योंकि यहाँ तुला राशि पड़ी हुई है, ये वायु तत्व राशि है, तो यानी व्यक्ति जीवन में हवाई यात्राओं के द्वारा भी जीवन में लाभ प्राप्त करेगा। तो वो एक बहुत सुंदर कॉम्बिनेशन। योग कारक शुक्र पंचमेश होकर द्वादश में, द्वादशेश से राशि परिवर्तन करे तो पढ़ाई के लिए भी व्यक्ति को बाहर जाना पड़ता है। कभी-कभी ऐसे बच्चे हमने देखे हैं पढ़ने के लिए विदेश तक भी जाते हैं।
चलिए बात करता हूं मंगल की। चतुर्थेश जब चौथे ही घर में बैठा हुआ हो, मंगल है, वक्री है, यानी व्यक्ति में साहस है, तेजी है। इस मंगल का संबंध चंद्रमा से आता है तो जल्दबाजी के साथ साथ एग्रेशन भी है। वक्री मंगल है, साहस देता है, भूमि, जमीन, जायदाद, इन सब का सुख देगा। व्यक्ति को परिवार से सुख सहयोग मिलता है, परिवार से प्रॉपर्टी, पैतृक संपत्ति मिलेगी। वहीं व्यक्ति स्वयं अपने बल पर भी प्रॉपर्टी अर्जित करेगा। ऐसे व्यक्ति के जीवन में कम से कम तीन से चार प्रॉपर्टी उनके खुद के नाम में होती हैं। ऐसा आपके horoscope में कॉम्बिनेशन बनता है। राहु केतु जिस भाव से संबंध बनाएं उस भाव से संबंधित चिंता अवश्य आती है। तीसरे घर का राहु अच्छा होता है, मेहनत कराता है, हिम्मत देता है, साहस प्रदान करता है। वहीं राहु की तीसरे घर में स्थिति इन्वेंशन कराती है। किसी प्रकार का अपने स्वयं के बल पे कुछ बड़ा करना, अपने स्वयं के बल पर कुछ खोज करके निकालना ऐसे लोगों में देखा जाता है। नाइन्थ हाउस में केतु बुध की राशि में, इसलिए बुध से संबंधित फल ज़्यादा देंगे और बुध बैठा लाभ भाव में। इसका मतलब केतु की दशा हो या बुध की दशा हो, सोर्स ऑफ इनकम बढ़ेगी, भाग्य का सहारा मिलेगा, लाभ मिलेगा और लाभेश मंगल की भी उसको दृष्टि है, इसलिए बुध की दशा में आपके सोर्स ऑफ इनकम अच्छे होते दिखाई दे रहे हैं। तो कुंडली में सबसे अच्छी बात है, ग्रह खराब स्थानों में बहुत कम है। एक ग्रह द्वादश में पहुंचा है, वो भी राशि परिवर्तन कर गया, उसने भी राजयोग बना दिया। छह आठ बारह में कोई ग्रह मौजूद है नहीं, इसका मतलब है कुंडली बली है। कुंडली में केंद्र में और त्रिकोणों में ग्रहों की प्लेसमेंट ज़्यादा देखी गई है। ऐसी प्लैनेट्स अगर horoscope में हो जाते हैं तो अच्छे होते हैं। बृहस्पति की महादशा आपको चल रही है। बृहस्पति कौन है? शुक्र के साथ राशि परिवर्तन करने वाला ग्रह। पंद्रह वर्ष की बच्चे की उम्र है और बृहस्पति की महादशा नवंबर 2023 यानी कि जीवन में लगभग 17 से 18 वर्ष के बीच में खत्म हो जाएगी। तो बृहस्पति क्योंकि दशम भाव में है, साथ में सूर्य भी है, साथ में चंद्रमा भी बैठे हुए हैं, मंगल की उस पर दृष्टि है और शुक्र से राशि परिवर्तन है, इसलिए शिक्षा तो हो जाएगी। लेकिन कभी-कभी जब द्वादश राशि परिवर्तन होता है तो व्यक्ति क्या करता है, मन करेगा तो बहुत बढ़िया पढ़ लेगा, मन नहीं करेगा तो लापरवाही बरतेगा, बोलेगा मुझको सब कुछ आता है, मैं इंटेलिजेंट हूँ, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। उस चक्कर में व्यक्ति को प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि बारहवें घर में लापरवाही होती है। अभी बृहस्पति में राहु नवंबर 23 तक चलेगा, अभी 16 जून 2021 से शुरू हुआ है। राहु भी बृहस्पति की राशि में है। कभी-कभी ऐसे कॉम्बिनेशंस में पढ़ाई को लेकर स्थान परिवर्तन हो सकता है, कभी स्कूल चेंज होना, कहीं दूसरे स्थान पर जाकर पढ़ना, ऐसे भी कॉम्बिनेशंस आपके चार्ट में दिखते हैं।
नवंबर 23 से आएगी शनि की महादशा। कहते हैं सही समय पर सही दशा मिल जाए तो व्यक्ति के वारे न्यारे हो जाते हैं। शनि की महादशा 19 साल की महादशा आपको जीवन के 18 वर्ष से 37 वर्ष तक मिलेगी। शनि आपको जीवन में शिक्षा भी कराएंगे, सोर्स ऑफ इनकम भी देंगे, मान सम्मान भी देंगे, जीवन में तरक्की भी कराएंगे। क्योंकि शनि की पोजीशन चाहे नवांश कुंडली हो वहाँ लाभ भाव में, दशमांश हो वहाँ लाभ भाव में। पता लगा व्यक्ति पढ़ा, पढ़ने के बाद उसने नौकरी की और कभी-कभी इसी दशा के अंदर उसने अपना बिजनेस भी शुरू कर दिया या घर परिवार वालों के साथ बिजनेस में लग गया। क्योंकि इसमें कोई बुराई नहीं है, अगर आप 24, 25, 26 साल तक पढ़ने के बाद बिजनेस में लग जाओ तो इसमें कोई बुराई नहीं है, आप अच्छा कार्य कर सकते हो। आपने एजुकेशन से संबंधित स्थिति पूछी है, मुझे अच्छी लगी। जब शनि की महादशा लग जाएगी तब एजुकेशन की स्थिति नवंबर 2023 के बाद और अच्छी होती चली जाएगी। करियर अच्छा दिखाई देता है, करियर भी मैंने आपको बता दिया, नौकरी और बिजनेस दोनों क्षेत्र में जा सकता है। बिजनेस करना हो तो परिवार के बिजनेस को संभाले, नहीं तो स्वयं भी बिजनेस कर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैरिड लाइफ वाइज अगर horoscope को देखें, मुझे अभी तक वैवाहिक जीवन को लेकर कोई बड़ी समस्या आपके चार्ट में नहीं दिखाई दी है। आप मांगलिक नहीं हैं, कुंडली में कोई दोष नहीं है। शादी कब होगी उसके बारे में मैं आपको जानकारी देता हूं। शनि शादी कराने वाला ग्रह है। जब शनि में सूर्य 2033 और 34, 2033 2034 इनके जीवन में जब आएगा, वही समय इनके जीवन में शादी के लिए एक अच्छा समय होगा। तो आप उसी दौरान इनकी शादी कीजिएगा, तब तक ही अपने आप को स्टेबल कर लेंगे। एजुकेशन कहाँ तक होगा? बिल्कुल शनि की दशा हो जाने दीजिए, ग्रेजुएशन, पीजी, यहाँ तक कि बहुत अच्छे कॉम्बिनेशन इस horoscope में मौजूद हैं। मेडिकल में चांस है क्या? शनि की दशा में मेडिकल की पढ़ाई आप करा सकते हैं। उस वो इसलिए है क्योंकि मेडिकल पढ़ाने के लिए बहुत ज़रूरी प्लेनेट जो है वो बृहस्पति है। शनि जब चंद्रमा की राशि में होता है, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, बॉटनी ऐसे सब्जेक्ट पढ़ाता है। तो आप शनि की दशा में इनको मेडिकल लाइन में डाल सकते हैं। और अगर ये मेडिकल में डले तो इन फ्यूचर मेडिकल पढ़ के ये अपना खुद का क्लिनिक या नर्सिंग होम भी चला सकते हैं। जैसा सवाल आपने पूछा, खुद का हॉस्पिटल या क्लिनिक या दूसरा बिजनेस स्टार्ट कर पाएगा, तो उसका जवाब मैं आपको दे चुका हूं कि हाँ, ये कुंडली व्यापारिक कुंडली है और अच्छा करेगा व्यापार में। अगर जॉब ही है तो क्लास वन ऑफिसर बन सकता है क्या? मेरे हिसाब से horoscope बिजनेस में ज़्यादा अच्छा करेगी, नौकरी के क्षेत्र में कम अच्छा करेगी। एब्रॉड या नेटिव में सेटल होगा? एब्रॉड के बहुत ज़्यादा चांस मैंने आपको horoscope में कई बार बता दिए हैं, तो वो चांस साफ तौर पर दिखाई दे रहे हैं। पेरेंट्स को सपोर्ट करेगा? बिल्कुल करेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। किसी से रिलेशन खराब का horoscope ये नहीं है। इनकी मैरिड लाइफ कैसी होगी वो मैंने आपको बता दिया, लेकिन डिपेंड करता है जो इनकी पत्नी आएगी उसकी कुंडली कैसी होगी, क्योंकि इनकी कुंडली से तो कोई प्रॉब्लम दिखती नहीं है। धन कमाएगा क्या? भाई साहब धन और राजयोग दोनों कमाने की कुंडली है ये।
ओवरऑल इसका स्वभाव स्वभाव मैंने आपको बताया, जब horoscope में चंद्रमा थोड़ा अमावस्या का हो और उस पर मंगल का प्रभाव हो तो व्यक्ति थोड़ा मूडी किस्म का ज़्यादा हो जाता है। लेकिन जिस चीज़ को ठान ले, मन में बना ले कि मुझे जीवन में ये करना है, तो उसको करता है और बहुत अच्छे तरीके से करता है। रिलेशन विद सिबलिंग्स, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, बृहस्पति और मंगल दोनों सहयोगी हैं, यानी जीवन में व्यक्ति प्रयास करता है लोगों से बिगाड़ कर ना चले। तो ओवरऑल horoscope मुझे काफ़ी अच्छी लगी है और बहुत अच्छी horoscope का लेवल मैं इसे दे सकता हूँ। परिवार से भी व्यक्ति संपन्न है और जीवन में खुद के बल पर भी अच्छा मकान, घोड़ा, गाड़ी, पैसा, करोड़पति तो होगा ही होगा, जीवन में बहुत अच्छी संपत्ति कमाएगा, इसमें कोई भी संदेह नहीं है, यानी सुख साधन अर्जित करने वाला। क्योंकि शनि की दशा मिलेगी, उसमें बहुत कुछ जीवन में स्ट्रगल होगा, तरक्की होगी, पढ़ाई भी होगी, प्रोफेशन भी उसी में जमेगा। फिर बुध की दशा आ जाएगी, वो भी अच्छी जाएगी। यानी ओवरऑल प्लेनेटरी पोजीशन जब साथ दे रही हो तो समझ लीजिए कि आप जीवन में बहुत अच्छा करेंगे। एक दशा आएगी शनि में शुक्र, 31 अगस्त 2030 से 31 अक्टूबर 33 तक शनि में शुक्र, इनके जीवन में ये एक परिवर्तनकारी समय होगा। कभी-कभी ऐसे समय में व्यक्ति अपने देश को छोड़कर विदेश चला जाता है, या कोई बड़ा स्थान परिवर्तन कर लेता है, या लाइफ में कोई मेजर चेंज आ जाता है। तो वो समय भी आप ध्यान रखिएगा। कुंडली अपने आप में बेहतर है, ईश्वर कृपा से सब इनके लिए बेहतर होगा। पन्ना रतन पहनने की यहाँ मैं इनको एक अवश्य सलाह दूंगा। सीधे हाथ की कनिष्ठा उंगली में एक सवा छह रत्ती का पन्ना रतन आप धारण कराइएगा। आप मुझसे प्राप्त कर सकते हैं, मैं आपको रिंग बनाकर एड्रेस तक सर्टिफाइड स्टोन की रिंग भेज दूंगा। साथ ही साथ बच्चे को बोलिएगा जितना ज़्यादा भगवान शिव की पूजा करे, शिवलिंग पर जल चढ़ाना, शिव परिवार को स्नान कराना, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करना, शिव चालीसा, शिव आरती करना, यही इनके लिए एकमात्र उपाय है। जितना ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे उतना इनके लिए बढ़िया होगा, क्योंकि उम्र पंद्रह साल है, इसलिए मैं बच्चे को ज़्यादा पूजा पाठ में डालना नहीं चाहता हूँ। राहु की दशा का प्रभाव जब तक है, इसलिए भगवान शिव की पूजा अवश्य करते रहें। साथ ही साथ गायत्री मंत्र का भी जाप दिन में ग्यारह या इक्कीस बार अवश्य करें। तो ये था आपकी horoscope का एनालिसिस, सवालों के जवाब। ईश्वर इनको अच्छी तरक्की दे, सुख शांति दे, यही मेरी मनोकामना है। नमस्कार।